Hello and welcome back to my channel Spice of Your English. Guys, अगर आप भी अपना English इंप्रूव करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि गाइस आज की वीडियो में आप बहुत सारे ऐसे नए नए सेंटेंसेस सीखने वाले हैं जिससे कि आप अपनी English को इंप्रूव कर सकते हैं। वेल गाइस, अगर आप भी इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं और अच्छे से English बोलना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। गाइस चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे ये बोल रहा है कि हमें कैसे पता चलेगा कि तेरा प्यार सच्चा है या नहीं। How would we know whether your love is genuine or not? How would we know whether your love is genuine or not? हमें कैसे पता चलेगा कि तेरा प्यार सच्चा है या नहीं। How would we know whether your love is genuine or not? तुमने इसके भाई को कैसे मनाया। How did you convince her brother? How did you convince her brother? तुमने इसके भाई को कैसे मनाया। How did you convince her brother? आपको इतने सालों बाद भी बेटे पर भरोसा नहीं है। You don't trust your grown up son. You don't trust your grown up son. आपको इतने सालों बाद भी बेटे पर भरोसा नहीं है। गाइस कहने का मतलब है कि आपका बेटा बड़ा हो गया है फिर भी आपको अपने बेटे पर भरोसा नहीं है। You don't trust your grown up son. यदि तुम मेरे कहे अनुसार नहीं करते हो तो तुमको एक तमाचा लगेगा। You are going to get a smack if you don't do as I say. You are going to get a smack if you don't do as I say. Smack का मतलब होता है गाइस कि तमाचा, या स्लैप भी आप बोल सकते हो। You are going to get a slap यानी कि तुमको स्लैप मिलेगा, तमाचा मिलेगा। इफ यू डोंट डू, अगर तुम नहीं करोगे, एज आई से, जैसा मैं कहता हूँ, यदि तुम मेरे कहे अनुसार नहीं करते तो तुमको एक तमाचा लगेगा। You are going to get a smack if you don't do as I say. समझ नहीं आता या मार खाकर समझोगे तुम। Can't you understand? Will you understand if you get thrashed? Can't you understand? Will you understand if you get thrashed? समझ नहीं आता या मार खाकर समझोगे तुम। गाइज थ्रास का मतलब होता है कि जैसे मैं बोलूँ कि ही थ्राश्ड मी, यानी कि उसने मुझे मारा। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि कांट यू अंडरस्टैंड, तुम्हें समझ नहीं आता। Will you understand if you get thrashed, मार खाकर समझोगे तुम। कब तक खाली बैठा रहेगा। How long will you stay idle? How long will you stay idle? कब तक खाली बैठा रहेगा। आइडल का मतलब होता है गाइस कि बेकार का, कोई एकदम फ्री, निठल्ला आप बोल सकते हो, या आप बोल सकते हो कि व्यर्थ, बेकार, आलसी भी आप बोल सकते हो। कब तक खाली बैठा रहेगा। How long will you stay idle, क्योंकि ये जॉब वॉब नहीं करता है तो इसका अंकल पूछ रहा है कि कब तक खाली बैठा रहेगा। How long will you stay idle. हाँ तो बोल, मैं अपने दोस्त से बात करके तुझे जॉब दिलवा दूंगा। I will ask my friends and get you a job if you agree. I will ask my friends and get you a job if you agree. कहने का मतलब है कि अगर तुम अग्री करते हो तो मैं अपने दोस्तों से बात करके तुमको एक जॉब दिलवा दूंगा। I will ask my friends and get you a job if you agree. आप क्यों चिंता कर रहे हो? Why are you tensed? Why are you tensed? आप क्यों चिंता कर रहे हो? ये अपने अंकल से बोल रहा है कि आप क्यों चिंता कर रहे हो। Why are you tensed? आगे बोलता है कि मेरे माता पिता बहुत खुश हैं। तब ये बोलता है कि वे खुश होने का दिखावा करते हैं लेकिन वे वास्तव में दुखी हैं। They pretend to be happy but they are actually sad.
They pretend to be happy but they are actually sad. वे खुश होने का दिखावा करते हैं लेकिन वे वास्तव में दुखी हैं। They pretend to be happy but they are actually sad. Pretend का मतलब होता है इसकी दिखावा करना, नाटक करना। तो वही ये बोल रहा है कि they pretend to be happy, वे खुश होने का दिखावा करते हैं, but they are actually sad, लेकिन वे दुखी हैं। लेकिन तुझे इतनी देर क्यों लग गई? तो गाइज ये कुछ लेने गई थी तो इसकी बहन पूछ रही कि लेकिन तुझे इतनी देर क्यों लग गई। But why did you take so long, but why did you take so long, लेकिन तुझे इतनी देर क्यों लग गई। But why did you take so long. एक लड़के ने कोल्ड ड्रिंक शॉप पर मेरे साथ बहुत गंदा बर्ताव किया। A guy treated me very rudely at a cold drink shop. A guy treated me very rudely at a cold drink shop. एक लड़के ने कोल्ड ड्रिंक शॉप पर मेरे साथ बहुत गंदा बर्ताव किया। A guy treated me very rudely, या आप बोल सकते हैं गाइस कि a guy misbehaved me very rudely at a cold drink shop. आजकल ट्रेन में सफ़र करना डरावना है। Nowadays it's scary to travel by train. Nowadays it is scary to travel by train. आजकल ट्रेन में सफ़र करना बहुत डरावना है या भयानक है। इट इज़ स्कैरी या बहुत डरावना है या भयानक है टू ट्रेवल बाय ट्रेन, यानी कि ट्रेन में सफ़र करना। आज रात उसकी नींद उड़ाने से पहले हम नहीं सोएंगे। We won't sleep tonight until we ruin her sleep. We won't sleep tonight until we ruin her sleep. आज रात उसकी नींद उड़ाने से पहले हम नहीं सोएंगे। We will not sleep tonight until we ruin her sleep. कहने का मतलब ये है गाइस कि हम जब तक उसकी नींद नहीं उड़ा देंगे तब तक हम नहीं सोएंगे। We won't sleep tonight until we ruin her sleep. तुमने मेरे साथ ठीक नहीं किया है। What you have done to me is not good. What you have done to me is not good. तुमने जो मेरे साथ किया है वो अच्छा नहीं है। What you have done to me, जो तुमने मेरे साथ किया है, इज़ नॉट गुड, अच्छा नहीं है। वह उससे मिलने आई होगी। She might have come to see him. She might have come to see him. हो सकता है वो उससे मिलने आई हो या वो उससे मिलने आई होगी। She might have come to see him. क्या मैंने तुझे उनके बारे में बताया? Did I tell you about him. Did I tell you about him. क्या मैंने तुझे उसके बारे में बताया? Did I tell you about him. अगर वो किसी से वादा करते हैं तो उसे पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। He goes to any extent when he gives a word to someone. He goes to any extent when he gives a word to someone. कहने का मतलब है गाइस कि he goes to any extent, वो किसी भी हद तक जाते हैं when he gives a word to someone, जब वो किसी को वादा देते हैं उस वादे को पूरा करने के लिए वो किसी भी हद तक जाते हैं। He goes to any extent when he gives a word to someone.
भरोसा नहीं होता कि आज भी ऐसे लोग हैं जो अपने वादे को पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। It's hard to believe existence such people who do anything to keep a promise. It's hard to believe existence such people who do anything to keep a promise. यानी कि मुझे विश्वास नहीं होता या भरोसा नहीं होता, बहुत मुश्किल है भरोसा करना कि ऐसे लोग भी हैं जो अपने वादे को पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। It's hard to believe existence such people who do anything to keep a promise. दिमाग काम नहीं कर रहा है, मुझे धूम्रपान करना चाहिए। I can't think of anything, I should get a smoke. I can't think of anything, I should get a smoke. यानी कि मैं कुछ भी नहीं सोच सकता हूँ, मेरा दिमाग नहीं काम कर रहा है। I should get a smoke, मुझे धूम्रपान करना चाहिए। वह मेरी जासूसी करने के लिए पैदा हुई है। She is born to spy on me. She is born to spy on me. वह मेरी जासूसी करने के लिए पैदा हुई है। तो ये स्मोक कर रहा था, इस लड़की को देख के बोलता है कि she is born to spy on me, वह मेरी जासूसी करने के लिए पैदा हुई है। स्पाई का मतलब होता है गाइस कि जासूसी करना। आगे देखते हैं, ऐसे बच्चों वाले खेल मेरे साथ मत खेलो। Don't play such childish games with me. Don't play such childish games with me. ऐसे बच्चों वाले खेल मेरे साथ मत खेलो। Don't play such childish games with me. क्या तुम ही अनु के घर में आए हो? Is it you who moved into Anu's house? Is it you who moved in to Anu's house? क्या तुम ही अनु के घर में आए हो? गाइज मूव इन का मतलब होता है कि जब आप किसी नए घर में शिफ्ट हो जाते हो या किसी दूसरी जगह पे जाके अपना काम शुरू कर देते हो करना, यानी कि आप कहीं पहले दूसरी जगह रह रहे थे बट आप किसी नए शहर में जा रहे हो या किसी दूसरे घर में जा रहे हो वहाँ पे रहने के लिए, तब आप वहाँ पे मूव इन का यूज कर सकते हो। या आप मूव इन का यूज वहाँ पे कर सकते हो जब आप किसी के साथ रिलेशनशिप में आते हो, तब भी वहाँ पे आप मूव इन का यूज कर सकते हो। जैसे मैं बोलूँ कि I just moved in yesterday, I just moved in here yesterday, मैं कल ही यहाँ पे शिफ्ट हुआ। They will move in next week, they will move in next week, यानी कि वे लोग अगले हफ्ते शिफ्ट होंगे। और जैसे मैं बोलूँ कि रिलेशन में कैसे इसको आप यूज कर सकते हो, जैसे मैं बोलूँ कि Rahul and Riya are moving in together, Rahul and Riya are moving in together, यानी कि राहुल और रिया एक दूसरे के साथ रह रहे हैं आपस में, यानी कि एक साथ रह रहे हैं। Rahul and Riya are moving in together. तो यहाँ भी ये बोल रहा है कि क्या तुम ही अनु के घर में आए हो? Is it you who moved in to Anu's house? मैं उससे प्यार करता हूँ, तुम हमारे बीच में टांग मत अड़ाओ। I love her, you can't create a rift between us now. I love her, you can't create a rift between us now, यानी कि मैं उससे प्यार करता हूँ, you can't create a rift between us. या आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि तुम हमारे बीच में टांग मत अड़ाओ या तुम हमारे बीच में दरार मत पैदा करो। रिफ्ट का मतलब होता है गाइस कि दरार, you can't create a rift, तुम हमारे बीच दरार मत पैदा करो, you can't create a rift between us. या आप ऐसे बोल सकते हो गाइस कि तुम हमारे बीच में टांग मत अड़ाओ, you can't create a rift between us now. तुम बेवजह टेंशन क्यों लेते हो? Why do you get tensed unnecessarily?
Why do you get tensed unnecessarily तुम बेवजह टेंशन क्यों लेते हो? अब हम यहाँ से कैसे निकलेंगे? How do we get out of here now how do we get out of here now अब हम यहाँ से कैसे निकलेंगे? ये दोनों फंस गए हैं तो ये बोल रही है कि how do we get out of here now अब हम यहाँ से कैसे निकलेंगे? विक्रम मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा था, इसलिए मैंने आपको कॉल किया। Vikram was not answering my calls so I called you Vikram was not answering my calls so I called you Vikram मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा था, इसलिए मैंने आपको कॉल किया। Vikram was not answering my calls so I called you तुम बिल्कुल अपनी माँ की तरह जिद्दी हो। You are stubborn just like your mother you are stubborn just like your mother तुम बिल्कुल अपनी माँ की तरह जिद्दी हो। स्टबन का मतलब होता है कि जिद्दी होना। You are stubborn तुम जिद्दी हो जस्ट लाइक your mother बिल्कुल अपनी माँ की तरह। मुझे फंसाया जा रहा है, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। I am being framed I have done nothing wrong I am being framed I have done nothing wrong मुझे फंसाया जा रहा है। गाइज ये पैसिव वॉइस सेंटेंस है। I am being framed मुझे फंसाया जा रहा है, मैंने कुछ गलत नहीं किया है। I have done nothing wrong I have done nothing wrong well guys आज के इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके गाइज जरूर बताइए। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.